Hello everyone, welcome to Vivekanand Agriculture Academy. आज की वीडियो में बात करेंगे ICAR result 2021 के बारे में। ICAR result 2021 declare कर दिया गया है। आपको इस तरीके से डाउनलोड करना, अपने स्कोर कार्ड को कैसे देखना है। इस बार ICAR जो रिजल्ट आया है वो बिना फाइनल आंसर की दिए ही रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। ठीक है, सबसे बड़ी कमी है, पहले आपको फाइनल आंसर की देनी चाहिए थी, इसके बाद आपको रिजल्ट देते तो कुछ कन्फर्म भी होता हमारे कितने क्वेश्चन यहाँ पर सही होंगे। ठीक, बट यहाँ पर NTA है तो कुछ भी पॉसिबल है, ये सभी आपको पता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप किस तरीके स्कोर कार्ड देखना है, सबसे पहले यहाँ पर गूगल पर आपको टाइप करना पड़ेगा NTA के ऑफिशियल वेबसाइट पर। जब भी आप जाएंगे तो आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो यहाँ पर नीचे आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। चूँकि ICAR result जो है वो तीन का यहाँ पर डिक्लेयर हुआ है एक साथ, यूजी का, पीजी का और यहाँ पर थर्ड पीएचडी का। तो सर यहाँ पर आप यूजी में जब क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके से कुछ इंटरस्पेस दिखाई देगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए दो स्पेस आपको मिलेंगे, दो यहाँ पर आ, मिलेंगे through application number and password, और जो सेकंड केस है यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ। ठीक है, तो एप्लीकेशन नंबर आप किसी में डाल करके या तो पासवर्ड डाल सकते हैं या तो आप डेट ऑफ बर्थ डाल सकते हैं। इस यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपको इसमें application number, password, security pin आप डालेंगे तो आपको यहाँ पर स्कोर कार्ड दिख जाएगा। अब ये स्कोर कार्ड में क्या है दिखेगा, किस तरीके दिखेगा, तो हम आपको दिखाते हैं एक स्कोर कार्ड। देखिए, जब भी आप इसको डाउनलोड करेंगे तो आपको स्कोर कार्ड कुछ इस तरीके दिखाई देगा। ये आपके जो मार्क्स आए हैं इस बार, यहाँ पर मार्क्स और रैंक नहीं आई है, जबकि इसके पहले जो रिजल्ट आया 2020 में NTA का 2019 में, उसमें आपके मार्क्स आए थे और आपके जो है रैंक आई थी। इसका मतलब यहाँ पर जो नंबर आए हुए हैं ये परसेंटाइल बेस पर निकाले गए हैं। तो यहाँ पर ये सभी को बेनिफिट मिलेगा जिनका पेपर टफ आया, जिस जैसे सात और आठ सितंबर में पेपर टफ आया था, तो यहाँ पर परसेंटाइल बेस पर नंबर निकाल करके ये दिए गए हैं। ठीक है, आप देखेंगे यहाँ पर फिजिक्स में इसके जो है 77 है और केमिस्ट्री में यहाँ पर 95% नंबर है और आपके बायो में जो है वो 97 है। टोटल जो परसेंटाइल बेस निकाले गए नंबर है वो 95% नंबर आपके यहाँ पर है। तो जिन विद्यार्थियों को कितने परसेंट दिए गए हैं, ठीक है, फाइनल यानी जो टोटल यहाँ पर दिया गया है वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हम PCM ग्रुप से हैं, PCB ग्रुप से हैं, PCA या फिर ACB, और इतने हमारे टोटल परसेंट दिए गए हैं, ताकि नेक्स्ट वीडियो हम बात करें कि कितना आपके परसेंटाइल बेस पर आपका कट ऑफ जा सकती है और BSc AG में कितना सिलेक्शन कितने टोटल मार्क्स तक हो सकता है। ठीक है, तो ये छोटा सा वीडियो आप सभी के लिए था, तो आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में किसी नई जानकारी से, अब तक के लिए इतना ही, थैंक यू।